तो आज इस वीडियो में हम जो क्लास ट्वेल्व है उसका जो पहला चैप्टर है Sociology का, understanding Indian society, sorry introduction to Indian society, वो हम चालू करने वाले हैं। तो मैंने यूट्यूब पे देखा कि अ, बहुत सारे जो Sociology के वीडियोस थे वो मराठी में अवेलेबल थे और इंग्लिश में मतलब अ, कम से कम एक ही कोई चैनल था उसने एक ही वीडियो अपलोड किया था पहले लेसन का। तो मैंने सोचा एक मिनट Sociology के ऊपर वीडियोस बनाऊँ, ठीक है। और एक स्टूडेंट था उसने कमेंट भी किया था मुझे बनाने के लिए, तो फिर अ, मैंने सोचा कि बना लेता हूँ। तो आज से हम Sociology का जो चैप्टर है वो हम चालू करेंगे वन बाय वन। और अगर आपको लगता है कि मैं ठीक से मतलब पढ़ाता नहीं हूँ तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हो कि क्या डिफ़िकल्टी है या मेरे पढ़ाई जो पढ़ाने का तरीका उसमें क्या चेंजेस करो, तो उस हिसाब से मैं चेंजेस करूँगा, ठीक है। अब जैसा बोलूँगा वैसा मैं कर, करते जाऊँगा, ठीक है। तो पहला क्या है, Introduction to Indian Society, मतलब हाँ, जो हमारी इंडिया की सोसाइटी या फिर इंडिया है उसके बारे में थोड़ा उसका Introduction दिया है कि मेडिवल पीरियड में क्या होता था, एंशिएंट पीरियड में क्या होता है और कॉलोनियल पीरियड में क्या होता था, तो उस हिसाब से पूरा इसका Introduction दिया है। तो एंशिएंट और मेडिवल पीरियड मतलब जो गौतम बुद्धा या फिर महावीर या फिर जो भी अशोका या फिर उनके टाइम पीरियड की बात है ये, या फिर मुगल्स फिफ्टीन सेंचुरी उधर तक की ये बात है, एंशिएंट और medieval period. Colonial colonial period मतलब ब्रिटिशर्स जब हमारे कंट्री में इंडिया पे आए थे, इंडिया में अटैक करने या फिर इंडिया को कंट्रोल में किया था, वो हमारा कॉलोनियल पीरियड कह, कहलाता है 1947 तक, ठीक है। तो उसे हम कॉलोनियल पीरियड बोलते हैं। पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया मतलब हम 1947 के बाद जो इंडिया है हमारा उसे हम पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया बोलते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा मैंने बेसिक Introduction दे दिया क्या है। तो अभी Sociology है ना, एकदम सिंपल है, आपको इसमें कुछ ज़्यादा दिमाग चलाने की ज़रूरत नहीं है। जैसा दिया है उसको एकदम समझो। खाली आपको अगर बेसिक इंग्लिश आता है, पढ़ने आता है, समझ में आता है कि क्या लिखा है, तो आप उसमें कोई टेंशन की नहीं ज़रूरत है, आप एकदम सिंपल है चैप्टर, ठीक है। खाली आप रेगुलर जो भी चैप्टर है उसको बार बार रीड करोगे तो आपको ईज़िली आपको समझ में आना चालू हो जाएगा, आपको किसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी कि समझाने की। तो Sociology अच्छा एकदम सब्जेक्ट है, आप उसको इंटरेस्ट के साथ पढ़ो तो आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। तो एकदम बेसिक में बता देता हूँ कि Sociology मतलब क्या रहता है। Sociology मतलब सोशियो मतलब सोसाइटी मतलब और लॉजी मतलब स्टडी, मतलब सोसाइटी की स्टडी। तो Sociology में हम क्या करते हैं, सोसाइटी की स्टडी करते हैं, मतलब सोसाइटी में क्या, सोसाइटी में लोग कैसे इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ और कैसे हम एक पर पर्टिकुलर इंडिविजुअल को कैसे किस नज़रिए से देखते हैं, या फिर सोशल कंस्ट्रक्शन क्या होता है, या फिर जो भी मतलब कल्चर है, लैंग्वेज है, उस हिसाब जो भी उसका अफेक्ट रहता है या फिर उसका नरिशिंग रहता है बच्चे का, वो फिर बड़ा होता है उसको कैसे सोसाइटी सराउंडिंग में उसकी वजह से उसका कैसा मतलब एक्शन फिर होते हैं बड़े होते ही, तो वो हम सब इसमें रहता है पढ़ने के लिए, और कुछ इसमें नहीं है, ठीक है।
तो Sociology मेन क्या रहता है कि हम कैसे सोचते हैं, हम कैसे एक्ट करते हैं, हमें क्या पसंद है, नहीं पसंद है, ठीक है, और हमारी कैसी सोच है, वो सब हमें इसमें रहता है और कुछ नहीं रहता है। जैसे कि एग्जांपल दिया, if you are raised in a household that is the customary practice of a morning bath before prayers are recited, uh, then you are very likely to conform to such a practice and the chances are that you may propagate the same too. Again, for example, if you have been contin- conditioned to believe in the superiority of a particular sex here too, the probability of you endorsing and uh, transmitting such a view is high. मतलब इसमें क्या बोला गया है क्या छोटे से जब ऐसे घर में आपको आपका नरिशमेंट या फिर आपकी जो भी क्या बोलते हैं हम उधर ही आप बड़े हुए हैं, मतलब ऐसे घर में जहाँ पर मतलब सुबह उठने से पहले या फिर जैसे उठते हैं नहाने के बाद आप प्रेयर बोलते हैं, तो आप बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप जब बड़े हो गए तो आपको ये प्रैक्टिस आपके डेली लाइफ में रहेगी, मतलब डेली रूटीन में। और आप क्या बोलो दूसरे को भी जब बोलोगे कभी भी तो उनको भी बोलोगे कि आप भी ऐसा करो, मतलब ठीक है कि ये प्रैक्टिस अच्छी होती है। और दूसरा क्या दिया है कि कि ऐसा आपको कंडीशन किया जाता है कि अगर कि ये वाला सेक्स मतलब मेल या फीमेल ये एकदम सुपीरियर, जैसे आपको बताया गया कि आदमी ही एकदम सब रहते हैं, औरतों का तो कुछ वैल्यू नहीं है, आदमी मतलब सुपीरियर है। तो आप हमेशा अगर ऐसा हो सकता है कि आप भी ऐसे ही आगे जाके बोलो कि मेल का डोमिनेंस होना चाहिए, आदमी का सब बात सुनना चाहिए या फिर चलना चाहिए घर में या जिधर भी, तो ये मतलब आपकी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाता है कि आप भी ऐसे हो सकते हो, ठीक है। तो वो इसमें बताया गया है। तो और आप मुझे ये भी बता देना कि अगर वीडियो ज़्यादा लंबा रहता है या फिर मैं ज़्यादा मतलब इधर डाइवर्ट हो जाता हूँ सब्जेक्ट से, तो आप मुझे कमेंट करके भी वो भी बता दे सकते हो, तो मैं थोड़ा ट्राई करूँगा कि वीडियो शॉर्ट कर सकूँ, ठीक है। तो हमारा इंडिया का जो सिविलाइजेशन है, मतलब इंडिया में जब से जो सिविलाइजेशन मतलब लोग रहने लगे, जो भी हो हुआ, तो Sociology उस समय नहीं था, मतलब हज़ारों साल पहले Sociology नहीं था। तो Sociology का फॉर्मेशन या फिर इसका एमरजेंस कहाँ हुआ? यूरोप में, यूरोपियन कंट्रीज़ में, ठीक है, फ्रेंच हुआ ये सब, फ्रांस ये सब, तो उधर हुआ। और कब, कौन से सेंचुरी में? मिड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी, मतलब एटीन फिफ्टी के बीच में इसका एमरजेंस हुआ Sociology का, ठीक है। तो इसमें सोशियोलॉजिस्ट बहुत अलग अलग थे, ऑगस्ट कॉम ऑगस्ट कॉम हुए, इमाइल डुरकेम हुए, या फिर मार्क्स मैक्स वेबर हुए। तो ये सब अलग अलग सोशियोलॉजिस्ट है, इसके बारे में, इनके बारे में आप आगे पढ़ोगे तो ये सब इसमें खाली थोड़ा जनरल बताया है। तो इधर क्या बताया गया, जैसे कि इधर क्वेश्चन थे, how do we know about the social life of the people in the ancient past. तो हमें कैसे मालूम पड़ता है कि पहले लोग एंशिएंट टाइम में लोगों की लाइफ कैसे रहती थी, सोशल लाइफ, ठीक है। तो वो हमें कैसे मालूम पड़ता है कि हमें या तो फिर कुछ डॉक्यूमेंट्स रह गए, या फिर जो हिस्टोरियंस रह गए, उन्होंने कुछ रिकॉर्ड उनके पास रहेगा उनका, तो उस हिसाब से हमें मालूम मालूम पड़ता है। या फिर आर्कोलॉजिस्ट कुछ स्टडी करते हैं, डिस्कवर करते हैं, ठीक है, तो उस हिसाब से मालूम पड़ता है मालूम पड़ता है। तो या फिर दूसरा जो बताया कि ट्रैवलॉग होते हैं, मेमोरीज हो गए, बायोग्राफिक्स हो गए, लिटरेचर एडिक्ट्स और बहुत सारे ये सब जो भी इंस्क्रिप्शन। तो ट्रैवलॉग मतलब अगर के जैसे कि वास्को दा गामा, तो वो ट्रैवलर थे, मतलब उन्होंने इंडिया में ट्रैवल किया और उसके बारे में लिखा, मतलब वो लोग जिधर भी जाते हैं उस जगह के बारे में थोड़ा लिखते हैं, तो वो डॉक्यूमेंट हो गया ना, तो हमें उससे मालूम वो उन लोग क्या लिखते हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया में लोग कैसे रहते हैं, इधर की कस्टम्स क्या है, इधर का ट्रेडिशन क्या है, ये लोग क्या बिलीफ इनका है, क्या कौन सा रिलीजन फॉलो करते हैं, तो वो सब तो हमें उसके थ्रू ये सब मालूम पड़ता है कि पास्ट मतलब लोग कैसे रहते थे, तो वो है सब बताया गया है और कुछ नहीं है इसमें। तो तो ये था बेसिक इंट्रोडक्शन और इसमें कुछ नहीं है ज़्यादा इम्पोर्टेंट। तो जो भी मतलब इसमें इस मेन इसका फोकस है वो है एंशिएंट और मेडिवल इंडिया, कॉलोनियल पीरियड और पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया। मैंने पहले वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था। तो अभी हम चालू करते हैं एंशिएंट इंडिया और मेडिवल इंडिया, ठीक है। तो इधर क्या है, थोड़ा आपको टाइमलाइन दिया है कि ये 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 पीरियड कितने से कितने तक रहा था। जैसे कि हड़प्पन सिविलाइजेशन मतलब ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन हम बोल सकते हैं, तो वो कितने से रहा था, two thousand six hundred B C, मतलब बिफोर क्रिस्ट, मतलब फर्स्ट सेंचुरी से पहले, मतलब जीसस क्रिस्ट हम कॉमन एरा कब से लेते हैं, जैसे कि अभी 2020 है, तो हम एक से लेके बीस, तो हमारा बीस कैसे है, मतलब ये इंग्लिश कैलेंडर के या फिर ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से 2020 है, ठीक है। तो वो हम जीसस क्रिस्ट मतलब जो क्रिश्चियन लोगों के भगवान थे, गॉड थे, तो उनका जब जन्म हुआ तब से हम कॉमन एरा बोलते हैं। उससे पहले जो भी बोलते हैं हम उसे बीसी ही बोलते हैं, मतलब बिफोर कॉमन एरा या फिर बिफोर क्रिस्ट बीसी, ठीक है। तो आप बहुत से बहुत बार देखते होगे बीसी या फिर बीसी देख, देखते होगे, तो उसका ये मीनिंग रहता है। तो twenty six hundred B C to fifteen hundred B C, और ये उल्टे में रहता है, ठीक है, रिवर्स में रहता है। हड़प्पन सिविलाइजेशन इतने से इतने पीरियड के बीच में रहा, और वैदिक पीरियड कब से रहा, फिफ्टीन हंड्रेड बी सी से फाइव हंड्रेड बी सी तक। सेकेंड अर्बनाइजेशन 500 बी सी से 200 बी सी तक। क्लासिकल पीरियड 200 बी सी से 650 ई सी सी ई। तो इधर आ गया हमारा कॉमन एरा, मतलब इधर जीसस क्राइस्ट का जन्म हो जाता है 200 बी सी के बाद सी ई चालू हो जाता है, ठीक है। और मेडिवल पीरियड कब से कब तक है, कब से कब तक है, 650 कॉमन एरा से लेके 1500 कॉमन एरा, मतलब सिक्स सेंचुरी से लेके फिफ्टीन सेंचुरी तक हमारा मेडिवल पीरियड कहा जाता है, ठीक है। आप समझ गए।
तो अब हम चालू करते हैं, बहुत ज़्यादा हो गया इंट्रोडक्शन। तो ये पीरियड आपको अच्छे से समझाने के लिए तो इस सब के Sociology कोर्स में आपको है ना एंशंट और मेडिवल पीरियड के कुछ कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स या फिर अ, ये दिए हैं, थीम्स दिए हैं, जिससे आपको समझ में आएगा कि उस टाइम में कैसा क्या है रिलीजन बिलीफ था, स्टेटस ऑफ वुमन था, नेचर ऑफ एजुकेशन था और सोशल लाइफ कैसी थी लोगों के उस टाइम पे एंशंट और मेडिवल पीरियड के टाइम, और अर्बनाइजेशन कितना था, मतलब वो सब आपको इसमें मालूम पड़ेगा, ठीक है। तो रिलीजियस बिलीफ्स एंड प्रैक्टिसेस, तो scholars suggest that the available discourses on religious practice are layered and complex as far back as the Harappan civilization, figure, figurines of male gods, mother goddess and animal deities have been found. तो ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन था, तो उस समय है ना हमने कैसा होता था कि लोग है ना आ, कोई ऐसा मंदिर या फिर आ, कोई मूर्ति नहीं होती थी कि जिसको उन लोग पूजते थे, मतलब उसकी पूजा करते थे। तो उस समय है ना लोग है ना जो यूनिवर्स की जो क्रिएशन है, मतलब जैसे कि मदर अर्थ हुआ, सॉइल मतलब मिट्टी हो गई, उसको उसकी पूजा करते थे, या फिर बारिश रेन की पूजा करते थे, या फिर पर्वत की पूजा करते थे, या फिर फॉरेस्ट हो गया, इन सब की पूजा करते थे, मतलब इनको प्रे करते थे, वर्शिप करते थे, ठीक है। सन हो गया, सूर्य भगवान, या फिर पानी, थंडर, बिजली, ठीक है। तो ये सब हमने देखा था। लेकिन जैसे जैसे टाइम मतलब बीतता गया तो लोग है ना हाइमन्स मतलब बनने चालू हो गए with the veneration of deities such as, तो जैसे किन के लिए, जैसे कि इंद्र भगवान हो गए, हाइमन्स आपको पता रहेगा कि उनके लिए कुछ ऐसा लिखा हुआ तो वो सब रहता है। और जैसे अग्नि भगवान, सूर्य भगवान, यम, इनके लिए सब टाइम के साथ ये हमारे मतलब इंडियन सिविलाइजेशन में ये सब होने लगा, ठीक है, वैदिक टाइम पे। और, और जो इंडिजिनियस ट्राइबल्स होते हैं, मतलब ट्राइबल्स मतलब इंडिजिनियस ट्राइबल मतलब उस पर्टिकुलर एरिया या फिर लोकेशन में वो बहुत सालों से उधर ही रह रहे हैं, उन्होंने कुछ चेंज नहीं किया, वो इधर बाहर से नहीं आए और रह रहे इधर, ठीक है। तो उन्हें इंडिजिनियस ट्राइबल्स बोलते हैं। तो वो ट्राइबल कम्युनिटी रहती है, तो उनका कुछ अलग से सिस्टम, उनका रिलीजियस बिलीफ अलग हो सकता है, ना कि हमारे जैसा, जैसे हमारा हिंदू धर्म है या फिर मुस, मुस्लिम धर्म है, तो हमारा एक पर्टिकुलर मतलब ऐसा है कि हमारा ये ये धर्म है, हमने हम इसमें ये रिलीजन या फिर ये बिलीफ्स या फिर ये प्रैक्टिस फॉलो करते हैं। लेकिन ट्राइबल कम्युनिटी में ऐसा फिक्स एकदम हो नहीं सकता कि हमारे जैसा उनका रिजेंबल करे, ठीक है। तो वो है। तो tribal religions had no labels मतलब और नॉर एनी रिटर्न स्क्रिप्चर्स। तो जो ट्राइबल्स रहते हैं उनका कुछ ऐसा रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं रहता जिससे उन मालूम पड़े कि उनके जो सोशल या फिर उनका जो सोशल पास्ट या फिर उनके जो पूर्वज थे वो कैसे रहते थे, क्या वो सब हमें कुछ मालूम नहीं पड़ सकता, ठीक है। तो ये सब दिया है।
तो जो हमें अभी तक पता है ट्राइबल बिलीफ सिस्टम के बारे में, तो वो हमें किसके बेसिस पे अभी तक मालूम पड़ सका है, इनके रेफरेंस के थ्रू। एंशिएंट रिलीजियस टेक्स्ट होते हैं उनके through, medieval records, medieval records मतलब जो सिक्स फिफ्टी कॉमन एरा से लेकर फिफ्टीन हंड्रेड कॉमन एरा है उसके बीच में जो रिकॉर्ड्स है उससे, या फिर कॉलोनियल एथनोग्राफिक्स मतलब जो ब्रिटिशर्स थे उनमें जो एथनोग्राफर्स थे उन्होंने कुछ रिकॉर्ड्स रखे थे, आ, मतलब उस हिसाब से उनके थ्रू हमें मालूम पड़ता है। और एंथ्रोपोलॉजिस्ट रहते हैं, एंथ्रोपोलॉजी मतलब जो ह्यूमंस की स्टडी करते हैं, ठीक है, ह्यूमन एवोल्यूशन की स्टडी, तो उन्होंने ट्राइबल बिलीफ को अलग अलग मतलब टर्म दिया है, जैसे कि tribal belief system by various terms like animism हो गया, टोटेमिज्म हो गया, या फिर एनिमेटिज्म हो गया, तो ये अलग अलग टर्म दिए, ठीक है। तो हम इसके बारे में आगे बढ़ने वाले। तो एंथ्रोलो एंथ्रोपोलॉजी क्या थी, इधर थोड़ा मतलब बताया गया कि एंथ्रोपोलॉजी क्या रहता है कि एक डिसिप्लिन रहता है जो कॉलोनियल पीरियड के टाइम मतलब इमरजेंसी का या फिर एग्जिस्टेंस हुआ था या फिर एग्जिस्ट कर हो करना चालू हो गया था। कॉलोनियल पीरियड मैंने बताया कि ब्रिटिशर्स के time with the purpose of studying European exotic societies and cultures. European exotic societies and culture मतलब मतलब जो यूरोप में एग्जिस्ट नहीं करते थे या फिर ट्राइबल्स हो गए उनके बारे वो उनकी स्टडी करने के लिए, ठीक है, मतलब यूरोप को छोड़ के। It is classified into two broad fields namely, इसमें बहुत सारे फील्ड होते हैं लेकिन जो मेन फील्ड है वो क्या है, फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी और सोशल या फिर कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है। Critique of anthropology as being part of colonial project is found in this scholarly work by, ये तो कुछ नहीं, बस ऐसे ही है थोड़ा। As regards the Hindu way of life, there are many literary sources that shed light on beliefs and practices of the period, Vedic period. तो जो वैदिक पीरियड था उस टाइम पे जो हमारे आ, लोगों की आ, मतलब लाइफ थी, कैसे उन लोग रहते थे, उनका रूटीन कैसा था होता था डेली लाइफ, तो वो हमें लिटरेरी सोर्सेस है उनके उनके थ्रू हमें मालूम पड़ सकता है कि उस टाइम पे बिलीफ्स कैसे थे, प्रैक्टिसेस क्या होते थे, तो हमें उस मालूम पड़ता है। तो जो मेन जो है वो हमें कैसे किस किनके थ्रू मालूम पड़ता है, जैसे कि वेद हो गए, उपवेद हो गए, वेदांगस हो गए, या फिर ब्राह्मण आरण्यकास हो गए एंड एपिक्स हो गए, इनके थ्रू हमें मालूम पड़ता है। तो वैदिक पीरियड मेन दो में डिवाइडेड है, जैसे कि अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड। तो अर्ली वैदिक पीरियड 1500 बीसी से 1000 बीसी तक रहा और लेटर वैदिक पीरियड 1000 बीसी से लेके 500 बीसी तक रहा। तो ये इसमें बताया गया है। तो one of the reason for this is there are significant changes that takes place about which we shall discuss. तो इसमें हम आगे देखते हैं अभी क्या है। तो अभी इसमें क्या था कि जैसे कि हिंदू रिलीजन में तो जैसे कि उनके जो शास्त्र रहते हैं, मतलब धर्मशास्त्र हुए या फिर पुराण हो गए या वेद हो गए, ये जो रहते हैं उसमें सब लिखा रहता है कि आपको कैसे अपनी लाइफ जीनी चाहिए, अब हमको क्या क्या प्रिंसिपल्स या रूल्स या फिर नॉर्म्स फॉलो करने चाहिए आपके डेली लाइफ में, या फिर क्या राइट है क्या रॉन्ग है, वो हमें सब इसमें बताया गया है। तो जैसे कि मतलब एक हिंदू बिलीफ बिलीफ में मतलब क्या ऐसा बोला जाता है कि आपने सुना होगा कि जैसा आप बोओगे वैसा पाओगे, मतलब जैसा आप करोगे वैसा आपको मिलेगा। मतलब अगर गलत करोगे तो आपके साथ गलत होगा, बुरा सही करोगे तो सही होगा, ठीक है। तो वो ये सब moral code of code of conduct है, लॉ ऑफ कर्मा, ये सब इसमें बताया गया है, ठीक है। तो इसमें और हिंदू बिलीफ में क्या है कि ये थोड़ा अलग है, मतलब जैसे कि आप अगर जैसे कि आप आज कुछ गलत कर रहे हो तो आपको ये गलत जो भी आप कर रहे हो अगर आज नहीं भुगतोगे तो आपकी नेक्स्ट लाइफ रहेगी, मतलब दूसरा जब जन्म होगा उसमें आपको ये गलत किया हुआ तभी भुगतना पड़ेगा, तभी आपके साथ गलत होगा। और अगर आप आज सही कर रहे हो कुछ, अगर आपको ये सही करने का फल आज नहीं मिल रहा तो अगले जन्म में डेफिनेटली आपको मिलेगा, ठीक है। मतलब जो भी आप करोगे सब आपको इधर ही भुगतना है और सब इधर ही होगा जो भी, ठीक है। तो ये और हिंदू धर्म में क्या बताया कि जो आत्मा रहती है वो बर्थ और रिबर्थ में फंसी रहती है, मतलब इसमें अनटिल it cannot, मतलब जब तक मोक्ष नहीं मिलता, मतलब जब जब तक मुक्ति नहीं मिलती तब तक हमारा जन्म मृत्यु जन्म मृत्यु ये सब होता रहता है। इसमें ये बताया और कुछ ज़्यादा नहीं है। आपने सब आप इसके अवर रहोगे, ये सब चीज़ों के बारे में बहुत बार सुना रहेगा। तो धर्म क्या रहता है, मतलब जब हम हमें अपनी खुद की ड्यूटी करनी चाहिए, हमें आ, सही पाथ फॉलो करना चाहिए, ठीक है। कि और ऐसा नहीं कि हम सही बात को फॉलो करें क्योंकि हमें कुछ रिवॉर्ड मिलेगा, वो हमें सोचना नहीं है। अपने जो भी सही है वो हमें करते जाना है, रिवॉर्ड के बारे में सोचना नहीं है, वो होता है धर्म। और अर्थ मतलब क्या रहता है, अर्थ मतलब वेल्थ क्रिएट करना, ठीक है। मतलब आपने मेहनत करके आपने जो कमाया है, मेहनत करके कमाना या फिर सही रास्ते पे चल के मेहनत करके आपने जो कमाया उसे हम अर्थ बोलते हैं। काम मतलब क्या बोलता है, काम मतलब ये थोड़ा सेक्सुअल प्लेजर या फिर सेक्स से रिलेटेड हो गया, मतलब सेंशियस प्लेजर और sexual union through the path of righteousness, ठीक है। इसके बारे में आ, कुछ नहीं। और मोक्ष मतलब हमारे जो ह्यूमन लाइफ का मेन क्या गोल रहता है कि हमें मोक्ष मिलना चाहिए, हमें ये सब जो जन्म मरण मतलब जन्म मृत्यु जन्म मृत्यु ये जो साइकिल है इससे हमें मुक्ति पाना है, मतलब हमें ये साइकिल से बाहर निकलना है और हमें मुक्ति पाना है, ठीक है। ये मोक्ष रहता है, ठीक है। तो ये सब इसमें बताया गया है। और बाद में हिंदू धर्म में कैसा कि जैसे कि अलग अलग जाति से रहती है, वो सब उसमें डिवाइडेड है। तो जो भी स्कॉलर्स हैं उन्होंने क्या बोला कि अर्ली वैदिक पीरियड था उसमें ये जो ज़्यादा रिजिडिटी नहीं थी, मतलब ऐसा कि कोई भी अगर कोई भी किसमें भी मैरिज मैरिज हो हो जाता था, मतलब अगर कोई ब्राह्मण है तो वो क्षत्रिय से मैरिज करता था या फिर क्षत्रिय है तो वो किसी और से भी मैरिज करता था। तो लेकिन ये जैसे ही वैदिक पीरियड बाद में लेटर वैदिक पीरियड में ये थोड़ा रिजिडिटी हो गया कि ऐसा तो ऐसा ही होना चाहिए, अगर ब्राह्मण है तो उसमें ब्राह्मण से ही उसकी शादी होनी चाहिए, क्षत्रिय तो क्षत्रिय से ही शादी होनी चाहिए। तो उस हिसाब से ये लेटर वैदिक पीरियड में होता गया, थोड़ा पॉल्यूट हो गया, मतलब वैदिक जो भी हमारा धर्म था तो उसमें एकदम स्ट्रिक्टनेस आ गया कि ऐसा ऐसा तो ऐसा ही होना चाहिए और कुछ बर्थ के बेसिस पे मतलब सब डिसाइड होने लगा, ठीक है। मतलब बाद में थोड़ा करप्ट करप्शन आ गया, मतलब ऐसा हम बोल सकते हैं, ठीक है, वो इसमें बताया गया है। और बाद में तो जो ब्राह्मण सुप्रीमेसी मतलब बढ़ती जा रही थी कि उनके हिसाब से सब हो रहा था, तभी दो अलग फिलोसॉफीज आई, वर्धमान महावीर की और गौतम बुद्धा की। तो उन्होंने स्टार्टिंग में तो जो हिंदू फोल्ड था उसको ही एकदम फॉलो उससे ही मतलब करते थे, लेकिन बाद में उन्होंने जो हिंदू धर्म में जो भी गलत गलत प्रैक्टिसेस थे उसके खिलाफ उन्होंने रिबेल किया और उसके खिलाफ उन्होंने एक्शन लेना चालू किया, जैसे कि एनिमल सेक्रीफाइस हो गया या फिर सोशल बेस्ड हायरार्की है। सोशल बेस्ड हायरार्की मतलब अगर कोई जो पर्सन है, जैसे कि उसके अगर फैमिली में पहले से उन लोग ये पर्टिकुलर काम कर रहे हैं, जैसे कि सिलाई का कर रहे हैं, तो उसका बेटा भी वही काम करेगा और राजा का बेटा राजा ही बनेगा। तो इसके खिलाफ उन्होंने ये फिलोसॉफीज उनका इमरजेंस हुआ। तो ये जो भी टीचिंग्स थी इनके भगवान महावीर की और गौतम बुद्धा की, तो उन्हें हम इनका जो ये इस तरह से बोलते हैं कि जैनिज़्म और बुद्धिज़्म बोलते हैं, ठीक है। तो जैनिज़्म ये हम एक एंशिएंट ओरिजिन से बिलोंग करता है और इसने मतलब क्या था, the religion is said to have revealed by twenty four Tirthankars of which Vardhaman Mahavir was the last. तो इसमें ट्वेंटी फोर तीर्थंकर्स थे, मतलब ट्वेंटी फोर इनके भगवान थे, जैसे कि ऋषभ देव हो गए या फिर गौतम महावीर हो गए और आदित्यनाथ है, ऐसे कुछ अलग अलग ट्वेंटी फोर तीर्थंकर से उनके चौबीस नाम है वो उनके, जिसमें से महावीर भगवान लास्ट थे, ठीक है। तो महावीर भगवान थे उनका थोड़ा जो भी जैनिज़्म मतलब वो बता रहे थे तो वो थोड़ा रिजेंबल करता था हिंदुइज़्म से, लेकिन उनकी टीचिंग्स में वो हमेशा निर्वाण मोक्ष के बारे में बताते थे और उन्होंने कभी भगवान का भगवान के बारे में बताया नहीं, मतलब कि भगवान को पर्टिकुलर इनको फॉलो करना चाहिए ऐसा ऐसा उन्होंने कुछ बोला नहीं, ठीक है। और वो एक लोगों की कॉमन लैंग्वेज थे, जैसे कि अर्धमगधी हो गई ये भाषा, जैसे कि हिंदी है तो अर्धमगधी होती थी, तो उसमें लोगों को टीचिंग्स अपने जो भी वो टीच करते थे, ठीक है। तो सेम टू सेम बाद में गौतम बुद्धा ने भी उन्होंने भी अपने टीचिंग्स मतलब सिखाना चालू किया और उन्होंने पर्टिकुलर रेफरेंस नहीं बताया, मतलब भगवान से रेफरेंस ज़्यादा कुछ दिया नहीं। और उन्होंने जो उनके सेक्रेड लिटरेचर था जैसे कि त्रिपिटकास, उनको पाली लैंग्वेज में लिखा और कॉमन जो लोग थे उन लोग ये लैंग्वेज बोलते थे तो उनको ताकि समझ में आ जाए, ठीक है।
और बाद में जैसे जैनिज़्म और बुद्धिज़्म का ज़्यादा टीचिंग्स मतलब फैलने लगा और क्योंकि जैनिज़्म और बुद्धिज़्म मतलब ऐसा फिक्स नहीं किया कि ये पर्टिकुलर इंसान ऐसा ऐसा करेगा तो ये फॉलो कर सकता है ये धर्म, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं था, तो सब हाँ लोग फॉलो करने लगे। और बुद्धिज़्म का ज़्यादा स्प्रेड क्यों हुआ, बुद्धिज़्म मतलब बहुत सारे कंट्रीज़ में स्प्रेड क्यों हुआ, क्योंकि बुद्धिज़्म एकदम रिजिड नहीं था, मतलब उसको कुछ पर्टिकुलर ऐसा स्ट्रिक्ट रूल्स नहीं थे कि आपको ये ये फॉलो करना पड़ेगा क्योंकि आप ये धर्म आप अगर इसको फॉलो कर रहे हो तो, तो इसलिए बुद्धिज़्म ज़्यादा फैल गया। लेकिन जैनिज़्म में बहुत स्ट्रिक्टनेस होने के कारण उसका इसका इतना मतलब स्प्रेडिंग नहीं हुआ, ठीक है, वो इसमें बताया गया बस। और जैसे कि बुद्धिज़्म है ना बहुत जगह फैला, मेन तो किनके कारण के मौर्यन एम्पायर थे अशोका उनके उनके थ्रू, और बाद में अलग अलग कंट्रीज जैसे तिब्बत हो गया, चाइना हो गया, Japan, Mongolia, Burma, Java, Sumatra and Sri Lanka, इनमें भी फैल गया, ठीक है। तो ये था। और जैन एंड बुद्धिस्ट संघास मतलब school for religious learning were establish by people who chose the ascetic way of life, ठीक है। तो जैसे कि अगर किसी ने मतलब जिसे हम हिंदू धर्म में बोलते हैं ब्रह्मचार्य या फिर वो, तो उसमें एस्केटिक लाइफ उसको बोलते हैं, जैसे कि वो हमेशा साधु रहेंगे और लोगों को मतलब टीचिंग्स करेंगे, मतलब पढ़ाएंगे, मतलब उनके धर्म के बारे में और वो सब शिक्षा देंगे, तो वो उनके लिए अलग से एक बनाया, मतलब संघ बनाया और उधर ताकि वो रहेंगे और उधर अपना रिमेनिंग लाइफ पूरा करेंगे, ठीक है। और बुद्धिज़्म में क्या बताया गया कि आप है ना मतलब दान करो और बाद में आपके जो पैशंस हैं उनके ऊपर कंट्रोल रखो और ये सब इनके बारे में बताया गया, ठीक है। और ये जो वर्च्यूज़ है मतलब बुद्धा बुद्धिज़्म में बताए गए वो हमारे उपनिषद से उनमें भी बताया गया, ठीक है। And also widely practice through the Buddhist way of life, ठीक है, ये सब इसमें बताया गया। और बाद में जैसे जैसे टाइम बीतता गया तो जैनिज़्म और बुद्धिज़्म भी अलग अलग एकदम कैटेगरी में डिवाइड हो गए, मतलब इनमें भी अलग अलग सेक्ट्स हो गए। जैसे कि पर्टिकुलर जैसे कि हमारे हिंदू धर्म में शैविज़्म हो गया, वैष्णविज़्म हो गया, तो वैसे ही जैनिज़्म में भी जैसे दिगंबर हो गए, श्वेतांबर हो गए, और बुद्धिज़्म में कैसे हिनायन हो गए और महायान हो गए और Vajrayana which comes under which comes much later in the eighth century. इस तरह से इसका भी थोड़ा स्प्लिटिंग हो गया, चालू हो गया, ठीक है। और जैसे जैसे महावीर भगवान और बुद्ध भगवान को निर्वाण प्राप्त हो गया तो उनकी टीचिंग टीचिंग्स भी थे वो धीरे धीरे डिमिनिश होने लगे। For a period of about twelve years there there was no emergence of newer and impactful religions. और उसके बाद कोई इतना जितना जैनिज़्म और बुद्धिज़्म मतलब इम्पैक्ट एकदम कर रहा था मतलब पूरे वर्ल्ड में, उतना मतलब बाद में कोई रिलीजन आया नहीं मतलब। तो वो हो गया था थोड़ा इसके बारे में, एंशिएंट के बारे में। अब हम देखते हैं मेडिवल पीरियड के बारे में, जिसमें कि जो अलग अलग रिलीजन्स आए इंडिया में सिक्स फिफ्टी बी सी से फिफ्टीन हंड्रेड बी सी के बीच में जैसे कि हो गया जुदाइज़म हो गया, ठीक है, क्रिश्चियनिटी हो गया, इस्लाम हो गया और बाद में ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म हो गया, उसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो संगम पीरियड मतलब कब से रहा संगम पीरियड? सिक्स सेंचुरी से बीसी से लेकर third century BC is a period of history of ancient peninsular India which approximate the मतलब ये तमिलनाडु और केरला के स्टेट है जो भी, उधर ये संगम पीरियड रहा, मतलब पूरे इंडिया में नहीं था, इधर इधर तक। इट ये इसका नेम ये क्यों पड़ा? After the famous Sangam academy of poets and scholar centred in the centre of Madurai, उनके थ्रू होगा, ठीक है। जो फेमस संगम और एकेडमिक्स एकेडमिक्स ऑफ पोएट्स थे उनके थ्रू और जो स्कॉलर्स थे उनकी वजह से, ठीक है, वो जो मदुराई में था। और religion played a milder role during the Sangam Sangam age, both ritualistic and supplies. तो इसके बारे में थोड़ा बताया कि रिचुअल्स कैसे रहते थे और रिचुअल्स मतलब मेन एनिमिज्म से रिलेटेड थे और other forms of deity worship जैसे कि ट्री हो गया, स्टोन हो गया, इनकी वर्शिपिंग की जाती थी। और प्लैनेट्स मतलब प्लैनेट्स मतलब ग्रह, वो सब अर्थ हो गया, मार्स हो गया, वीनस हो गया, मून, सॉरी मून तो सैटेलाइट है, तो इनके मतलब वर्शिपिंग होते थे, ठीक है। तो the Tamils of the Sangam age were aware of the certain philosophical and spiritual truths. तो ये थोड़ा हम लोग स्पिरिचुअली और फिलोसॉफिकली अवेयर थे, वो इसमें बताया गया है, ठीक है। और जो ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म कहाँ से मतलब मैंने आया था, मिडिल ईस्ट रीजन से, ठीक है। तो persecution of the people of this faith brought them to the western coast of India. तो मिडल ईस्ट रीजन में, वर्ल्ड के मिडल ईस्ट रीजन में जब उधर उनका परसिक्यूशन मतलब उनको मारना या फिर उनको उनकी हत्या या फिर उनको परेशान करना चालू कर दिया दूसरे रिलीजन के लोगों ने या फिर इन्होंने दूसरों ने, तो वो उधर से भाग के किधर आए, इंडिया में आ गए, वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया मतलब गुजरात के थ्रू गुजरात में आ गए, ठीक है। और उधर से बाद में धीरे धीरे उन्होंने अपना रहना चालू किया और उधर से रिलीजन ये थोड़ा हम हमारे इंडिया में अभी भी बचा हुआ है, ठीक है। और जो ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म ऐसा ही जो रिलीजन है जिसमें एंडोगैमी प्रैक्टिस होती है आउटसाइड रिलीजन में, ठीक है। ये इंडिया का रिलीजन नहीं है, बाहर का रिलीजन है जहाँ पर एकदम एंडोगैमी वो एकदम स्ट्रिक्टली प्रैक्टिस होती है, मतलब अंदर अंदर ही उनका अंदर अपन लोग अपने लोगों में उनकी शादी होती है, ठीक है, ये इसमें बताया गया है। और ये जो लोग हैं इनको फायर टेम्पल्स रहते हैं, मतलब जैसे अग्नि देवता हो गए, तो वो उनके जो मंदिरों में उनको जाना एकदम रिस्ट्रिक्शन है उनको, ठीक है। तो अभी ये जो बाकी का रह गया है आ, वो हम पीपल ऑफ ज्यूइश फेथ वाले मतलब इधर से हम अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। और अगर आप ये वीडियो में थोड़ा आपको समझ लग रहा है कि आ, मतलब लेसन मैंने अच्छे से पढ़ाया नहीं है, फिर कुछ गलती या फिर कुछ अगर फॉल्ट है तो आप बता सकते हो, तो मैं थोड़ा करेक्शन या फिर सुधार करूँगा, ठीक है, उस हिसाब से।